वन्य बात्रम दर्सकों विशेशकर ऐसे दर्सक जिनके पास Android Mobile है या मैं यह कहाँ कि जो भी सारे वीवर्स है लगविक सभी के पास Android Mobile होगा क्योंकि जो वीडियो मेरा देख रहे हैं वो सारे Android Mobile पर ही देख रहे होंगे तो उनके लिए बहुत ही मैत्वपून अपडेट या बहुत ही मैत्वपून जनकरी आपके साथ साजा कर रहा हूँ यह जो जनकरी है मैं आपको दू वीडियो में पूरा प्रोसेस लाइव करके बताऊंगा कि अगर मलो जैसे कि आपको पता है कि आज कल सब की विपास में Mobile होता है और अच्छे महेंगे Mobile आप यूज करते हैं औ वाल्गल सारे mobile में होता है तो कई तरह की समस्थ से हो जाती है mobile खो जाने के बाद में तो आपका mobile अगर खोजाता है तो आपसको कैसे recover कर सकते हैं या उसको अगर कैसे block कर सकते है यह पूरी जानकरी मैं आपको दूगा क्यले वीडियो मैं आपको वेब्सईट के बारे में लिखा हुआ है कि lost your mobile क्या आप का mobile खो गया है तो put it up in your details and let the central आप जो CEIR क्या है तो central equipment identity register इस पर जाएं और to help the trash and block your lost or stolen device अगर आपका device खो गया है या चोरी हो गया है तो उस device को आप यह तो trace कर सकते हैं या उसको block कर सकते हैं इस site पर जाकर करके अब इस site में आप क्या कर सकते हैं stolen mobile या lost mobile अगर खोया हुआ हुआ है या चोरी हो गया तो उसको आप चेक कर सकते हैं unblocked mobile found mobile आपने mobile का आपका mobile खो गया आपने उसको block करवा दिया लेगिन mobile आपको किसी भी तरी किसी मिल गया आपको चाहिए खुद मिला या पुलिस के द्वारा मिला या किसी भी तरी किसी मिला ता उसको unblock करवाना पड़ेगा नितों वो मूबाइल काम कर नहीं रहेगा तो वो कैसे करेंगे तीसरा है चेक request status यह नहीं आपने जो इसका आंकड़ा देखेंगे तो लगबग 9,66,780 मोबाइल है वो ब्लॉक किये जा चुक है इस साइट के द्वारा इसके लवा चार लाग 6,004 मोबाइल है वो ट्रेस्ट किये जा चुक है यह नहीं ट्रेस्ट किये गए हैं इसी वेबसेट के मादिम से तो बहुत ही उप्य आपका मोबैल सही है या नहीं है या मोबैल आप खरीदने जा रहे है तो इसकी अगर पहले आपके पास में अगर आपको इंबर अगर मिल जाए उसको कंपोल है या आपको हुँ अब्याने रूमे उसको आप रासकर कसे स लाइव कर के बताने के प्र impression हुगा तो जैसे know your mobile KYM ये क्या है तो through KYM you can check the validity of your mobile device even before buying यानि आप mobile खरीदने से पर ले उस mobile की validity बगर चेक कर सकते हैं इसमें क्या करना पड़ेगा कि IMEI जो है is written on the mobile packaging box नहीं mobile के जो बॉक्स उसको पर IMEI number जो है वो लिखे हुए होते हैं it could be found on the mobile bill or invoice या mobile का जो भी होगा या invoice होगा जो रसीद होगी उस पर भी आपको यह number मिल जाएंगे from your mobile you can check the IMEI number अगर आपके mobile आपके पास में तो आप अभी जैसे वीडियो चल रहा है तो आप चलते वीडियो में पर आपके चेक कर सकते हैं अगर आपके आपके आपको स्टार एच जिरो शिक्स एच इंटर करना है और डाइल पर जैसे आप डाइल करेंगे तो यह आपके सामने आई में जो नंबर है वो सो हो जाएंगे मोबाइल स्क्रीन पर और इप दे स्टेटिस आप दो तो यह पास को यह क्योंतर नहीं तो यह बहुत ही इंप्रण कर यह आप उसमें कुड-ी-उज फॉलोविंग त्री मेतल्स इन्हें तीन तरीके हैं जिससे आप किव एमने अपना मोबैल है उसके बारे में जान सकते हैं कि आपका मोबैल जो भी है वो सही है या नहीं है कहीं मोबैल है वो डुब्लिकेट तो नहीं है खास करके IMEI नंबर चेक करके अब पहला जो इसका process है वो तो है SMS का तो आपको जैसे type करना है KYM फिर उसके बाद में 15 डिजिट का जो IMEI नंबर जो मोबैल पे है आपके मोबैल में है या आपके मोबैल के बॉक्स पे है या आपके मोबैल के जो भी रसीद है उस पे है वो नंबर आप आपको यह एंटर करना है तो KYM उसके बाद में 15 डिजिट का जो नंबर IMEI नंबर इंटर करना है from your mobile and send SMS to 14422 या नि 14422 इस नंबर पर आपको SMS करना है तो आपके सारे जान के रहे जाएगी दूसरा है एक KYM एप है जो प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते है जो Android या इसके लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं अब इसके लिए यह एप डाउनलोड करने के बाद आप इसको चेक कर सकते हैं तीसरा तरीका है अब जैसे माला आप डाउनलोड नहीं करना चाहते है SMS नहीं करना चाहते है तो एक वेब पोर्टल है इस पर भी आप जा करके चेक कर स आपको Caps İrugana है तो सिस्टे además जो कप्छाइड हुआ है एका अट तर शेमा नारी पेंटर करने जिस्टे आपके poka encryption ही आपके पासमे में मूबिल नमर मौकी सिमर नम feat यह एंटर गहाँ तो मैं जैसे यहां नंबर इंटर कराऊ और उसके बाद में यहां से आपको get otp प्रेक्लिक यह तो जैसे get otp प्रेक्लिक करें तो आपके आपको mobile ओटीप आजेगा और otp send on mobile और otp will expect in 5 मिनेट के छोटी वी कि एंतल करने है तो अब जैसे मैंने या जो बी मोजडी भी है इस टीविको महां बंशन और कर रहा हूं मैं टुञ刃 इनकार आउ कर दुञां कई तो जैसे में इमें नंमर आपको इंटर करके बता जि Tall मैं हो यहां इंटर करा हूंग Politics को कई हो घूंग तो यहां आपको नंबर इंटर करना है मैं यहां से जैसे आपने यह नंबर इंटर लिए और fusion यहां submit पर आप click करेंगे तो यहां जैसे right connection आगे और यहां इस तरह की साब के सामने following details found based on provided IMEI number है यह जो number मैंने यहां dial किये थे इस number के आदार पर जो आ रहाएगी एक तो आ रहाए status जिसमें आ रहाएगी IMEI is valid यानि यह number सही है इसके जो IMEI number है वो valid है brand name plus one है यानि जो mobile number है इसके लवा model name है जो mobile number का model name है यहां सो हो रहा है इसके लवा manufacture है तो जो भी plus one जो technology जो भी mobile की company उसका नाम आ जाएगा और device type में smartphone आ जाएगा और यहां check another email तो अगर दूसरी email चेक करना चाहेँ तो यहां आपको वापिस capture code बढ़ना है mobile number डालना है OTP है उसके बाद में email नमर जो भी है वो आपको एंटर कर गए तो इस तरीके से आप पता कर सकते हैं कि आपके पास में जो phone है वो सही है जैनून है या नहीं है या कोई भी fraud या जो भी duplicate phone है तो वो आप पता कर सकते हैं अब इसके बाद में what is CEIRI या जो website है या जो portal है ये क्या है तो CEIRI citizen centric portal यानि जो नगरी कोंगे सुविता के लिए अधारित portal है किसका है Department of Telecommunication for tracing किसके लिए tracing lost or stolen mobile devices यानि जो खो गए है या चोरी हो गए mobile है उनको device को trace करने के लिए website बने गई है और this also facilitate for blocking lost or stolen mobile और इसके दोरा आप जो भी अगर आपका mobile खो गया है तो उसको block भी करवा सकते हैं क्योंकि mobile में बहुत सारी जानकारी आपके होती है और वो तुरंत ही आपको block करवाना जुरूरी होता है तो SIM block तो आप तुरंत करवा लें उसके बाद में आप mobile भी block करवा सकते हैं उसके बाद में चाहे वो सामने वाला आपका phone काम में लेगा तो वो phone एक तरह से dead हो जाएगा वो phone उसके किसी काम कर नहीं आएगा वो automatic IMI जो number है उसके आधर पर block हो जाएगा तो इसके लिए फिर उसको आपको unblock भी करवाना पड़ेगा नहीं तो काम नहीं चालेगा वो आपके भी काम करनी रहेगा तो इसमें जैसे mobile device in network all the telecom operators so that stolen या lost device cannot be used in India ताकि वो mobile है अगर आभ एक वाद उसको block करवा देंगे उस mobile को तो mobile इंडिया में कहीं भी काम में नहीं आएगा और if anyone tries to use the blocked mobile phone और अगर कोई वेक्ति उस block mobile phone को काम लेगा या उसको up करने का प्रयास करेगा तो its traceability is generated उसको trace किया जा सकेगा और once mobile phone is found और एक बार अगर mobile phone जो पता हो जाता है it may be unblocked on the portal या इसी portal से उसको unblock पी कर सकते हैं तो यह तो हो गया बिल्कुल सिंपल सा तरीका portal it's normal used by citizen नहीं आम नागरीख है उसको अपना जो mobile अगर मिल जाता है किसी भी वे से तो उसको unblock करवा सकता है काम में लेने के लिए दूसरा है कि when to block your phones IMEI या आपके phone की IMEI कब block करनी है तो जब आपका phone चोरी हो जाए या गुम जाए दोना तरीका हो सकते हैं या तो आपका आथ से कहीं गुम जाए कहीं किर जाए वह लग बात है या आपका को चोरी कर ले तो उस समय आपको जो mobile नमर है तो इसको कैसे block करना है तो इसके लिए जो process दिया हुआ है कि the user can block the phones IMEI by any one of the following method यानि जो अलगले method दिये इन में से किसी भी तरीके से कर सकता है पहला है कि through the form submitted on the website इस website पे जाकर करके आपको एक form submit करना है जिसमें file a report with the police इन सबसे पहले आपको पुलिस में fire कर रहानी है उसकी copy है वो आपको लेनी है उसको आपकी PDF ग्रूप में या जो भी इमेज वो आपको रखनी है उसके बाद में get a duplicate SIM card from your lost number from your service जो प्रवाइडर था यानि आपके पास में जैसे यहां लिखा हुआ कि ATL, Jio, Word of One, BSNL, MTNL जिस भी company के आपके पास में SIM हो उस company से आपको उसी number की जो भी SIM है वो आपको लेनी है duplicate SIM लेनी है क्योंकि उसके बाद जो भी OTP गराएगा वो आपको मिले ताकि आपका काम आगे आसान हो जाए तो आपको तुरंत है पुलिस में inform करने के बाद में duplicate SIM company से लेनी है और this is essential यह जरूरी क्यों है क्योंकि because you will need to provide this as a primary mobile number याँ इस number को आपको primary mobile number के रूमें देना पड़ेगा और OTP will be sent on this number याँ इस number पर आपको OTP हैगा तो आपको तुरंत ही आपका mobile को जाता है तो mobile भी जाएगा आपकी SIM भी गुमेगी तो आपको नई SIM है उपरानी SIM है आपकी जारी हो जाएगी तो पुरानी block हो जाएगी उसके बाद में while submitting the request for blocking email याँ जो भी आप email जो block करना चाहें उस समय आपके पास में SIM होनी जरूरी है तो आप उससे पहले जो duplicate SIM है वो आप ले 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 उसके बाद में इसमें नोट दिया होगी आइस पर try regulations जो try की जो regulations है SMS facility on reissued SIM will be enabled after 24 hours of SIM activation है नहीं SIM activation के 24 गंटे बाद में SMS की सुभी दा उस पर upload हो जाएगी तो अब यह अब जैसे अपने SIM नहीं ले ली आपका phone गुम गया, आपकी SIM भी गुम गई तो सबसे पहले तो आपको police report करने है उसके बाद में आपको नहीं SIM लेनी यह company से उसी number की उसके बाद में get your documents ready आपको अपने document चार करने क्या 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 करने एक copy of police report यह जो आपने एक report की copy चाहिए एक identity proof आपका चाहिए must be provided और you can also provide the mobile purchase invoice यह आपने mobile खरिता है उसकी receipt भी आप इसमें कर सकते है उसके बाद में fill out the request registration form for blocking IMEI यह नि IMEI को block करने के लिए आपको registration form है वो बढ़ना पड़ेगा वो form भी आपको दो दूँगा कैसे बढ़ना है उसके बाद में attach the request document जो भी document है वो आपको request document है वो यानि जिसमें जो आपकी ID proof है इसके लबाद पुलिस की copy वगर है यह आपको उसमें submit करने पड़ेगी और आप after submitting the form you will given a request ID आपको एक request ID दी जाएगी और request ID से आप status चेक कर सकते हैं आप समय समय उसको जाच सकते हैं कि आपकी जो भी उसकी क्या इस्तिती है आपका जो फॉन है उसके बाद में आप unblocking भी कर सकते हैं फीचर में जब आपका फॉन मिल जाए तो या एक तरीका दिया होगा है जो आप घर बेटे कर सकते हैं फॉन्स आई-म-E-I यह नि कोई जो यूजर है वो अपने फॉन को ब्लोक कर देता है या जिससे इसमें था वाट हैपन से यहां से तो आप रदा सक्सेस्फुल सब्मिशन आप ब्लोकिंग रिक्वेस्ट यह आप जिस साइट पे जब फॉन को ब्लोक करने का रिक्वेस्ट आप जेनरेट करेंगे तो यूजर's phone is blocked within 24 hours जो phone है वो आपका ब्लोक हो जाएगा चाहे phone किसी व्यक्ति ने चोरी किया हो उसके पास phone है वो अपने आप ब्लोक हो जाएगा काम करना बन कर देगा आपर दो phone has been blocked it cannot be used on any network across India तो पूरे भारत में किसी भी network पे वो phone है वो काम में नहीं आएगा इसके बाद this does not prevent the police from taking the lost year stolen phone लेकिन सबसे important बात यह है कि किसी भी के दोरा वेक्ति के दोरा तो काम नहीं आएगा लेकिन police को उसको trace करने में कोई समस्चे नहीं आएगी उसमें कोई बाता नहीं आएगी तो यह सबसे अच्छी बात है कि phone आपका block हो जाएगा आपको उसको phone को दूसरा use नहीं कर पाएगा लेकिन police है वो tracking का काम है वो करती रहेगी उसमें कोई समस्चे नहीं आएगी उसके बात में when to unblock your phone's EMI आपको उसको unblock up करनी है तो सीदी सी बात है जब आपका phone चोरी हो गया और वो phone आपको मिल जाए जैसे इसमें लिगाए तभी आप उसको unblock करें if it has been found या तो आपको मिल जाता है या is in position of the user जो भूख करता है उसके position में है उसके कबजे में है phone आपके पास भाँ में फान है पाँ मिल गया लेकिन आपके पास में भी phone आपको मिल जाता है या तो user as to report to the local police station की यह phone मिल गया है, उसकी शूजने आपको police station में देनी है, after that user can unblock your phone by any of the following method यहनी पहले आपको सबसे फ़ले police में शूजना है देनी है उसके बाद में आप phone को unblock कर सकते हैं, कैसे करेंगे, तो through the submitted form website पर आपको submit करना है, उसका process भी में एक पुरा अलग वीडियो बना करेंगा भूत हूँँगा, और fill out the request registration form for unblocking IMEI of the phone phone यहनी जो registration form होगा unblocking का वो आपको बढ़ना पड़ेगा after submitting the form EMI will be unblocking है, जो भी आपका phone है, वो unblock होजएगा, आपकी काम में आना सुरू होजएगा और इसमें note हैगी, if the user has registered blocking request with the state police, यहनी police की द्वारा आपने जो blocking request आला है they will also have to approach the state police to register unblocking request of their phone है नहीं, तो आपको police registration जागर के वहाँ से आपको unblock कराण पड़ेगा, उसके बाद में how to register a complaint है नहीं, आपको complaint कैसे देज करनी है तो fill out the complaint registration form यहनी इस site पे जो form दिया है उसको आपको registration करके आप कर सकते हैं उससे पहले आपको police में सुझना देने पढ़ेगी उसकी copy आप लगने पढ़ेगी और आप्टर submitting the form, यह unique complaint ID will be generated उसके बाद में, एक unique ID जनेरेट होगी, जिसके द्वारा आप उसको फ्राप कर सकते हैं या उसको form जो भी है, इस process को कर सकते हैं और form details will be mailed to your email ID नहीं, जो भी form की detail होगी आपके email ID पर आप उसकी सुझना पर आजएगी और save the complaint ID नहीं, जो complaint ID है वो आप save करकर रहें और register mobile number है, उसको आगे further ease के लिए आप रख सकते हैं क्योंकि आप status चेक कर सकते हैं उसके बाद में, जब भी एक बार आपने उसको complaint को किया, तो उसको आप वापिस unblock भी कर रहा सकते हैं next है, how to check complaint status, यानि जो आपने complaint किती उसके status कर से चेक करेंगे तो यह पूरी साइट पर अलग लग उप्सन दिये हुआ है तो जैसे इस साइट पर जाएंगे तो यह रिष्टर्ट मोबाइल नंबर है, उस पर आपको complaint status में जा करके चेक करना है तो वहाँ आपके जो भी मोबाइल रिष्टर्ट होगा उस पर आपके चेह अंगोगा OTP आएगा वो OTP आप इंटर करेंगे तो आपकी complaint की status है वो यहाँ सोग जाएगी जैसे यहाँ यह जो option है यहाँ लग लग उप्सन है जैसे यहाँ पहला option है अगले वीडियो में आपको एक करल आदिस जो है पुलिस विभा की दरब से जारी हुआ है वो और पूरा process manual किस तरीके से काम करेगा यह पूरा मैं आपको live बताने का प्रयास करूँगा तो मिलते है नेक्स वीडियो में और अगले वीडियो आप जुरूर देखें